आज से तीन साल पहले अगर मैं ड्रॉप नहीं लेता तो शायद मैं अपने सिटी के किसी टीयर थ्री कॉलेज में बैठा होता जिसका एवरेज पैकेज आईआईटी के मिनिमम पैकेज का आधा भी नहीं था। ड्रॉप लेना was one of my best decisions of life and I will never regret it. मुझे यहाँ पर आके इतने इंटेलिजेंट माइंड्स के साथ में रहने का मौका मिला, इतनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंस्टीट्यूट के अंदर अपनी लाइफस्टाइल जीने का मौका मिला, इतनी अमेजिंग अपॉर्चुनिटीज मिली and I guess it's all because of the IIT की आज मैं आपके सामने बैठा हूँ और यहाँ पर यूट्यूब के सामने इतना कॉन्फिडेंट तरीके से बोल भी पा रहा हूँ। सो, जो भी लोग ये बोल रहे हैं कि मुझे ड्रॉप लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, अगर आप कॉन्फिडेंट हो, अगर आपको लगता है कि yes taking a drop can change your life, you are ready to put on that significant efforts और ड्रॉप लेने के बाद में आप बहुत मेहनत करने वाले हो and you will definitely secure a seat in IIT, तो डेफिनेटली मैं आपको बोलूंगा कि आपको ड्रॉप के लिए जाना चाहिए and it is going to be one of the best decisions of life and you will never regret it. And जो लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कमेंट सेक्शन के अंदर कि भैया ड्रॉप लेने के बाद में क्या मेरे प्लेसमेंट के ऊपर कुछ इफेक्ट पड़ रहा होगा, क्या मेरे दोस्त के तरफ से मुझे कुछ इरेशनल ट्रीटमेंट वगैरह मिल रहा होगा, या फिर मुझे वहां पर ऑड वन आउट तो महसूस नहीं हो रहा होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा होगा। There is no literal difference. ना आपको प्लेसमेंट्स के अंदर कोई भी अंतर देखने को मिल रहा होगा, ना आपको यहाँ पे अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर कोई भी अंतर देखने को मिल रहा होगा। There are many droppers in IIT and it will not create any difference. चाहे आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करके आ रहे हो, चाहे आप Dropper बन के क्लियर करके आ रहे हो, it's all up to you. हाँ, बस आपके एक साल के पर इफेक्ट पड़ रहा होगा। अगर किसी को फर्क पड़ता है तो आपको फर्क पड़ना चाहिए, आप, आपको आसपास की दुनिया से कुछ लेना नहीं होना चाहिए क्योंकि उनको भी नहीं है, ठीक है। सो, बस अपने आप के ऊपर ध्यान दो, अपने आप के ऊपर मेहनत करो and there are few things which you have to keep in mind. Dropper strategy की मैं बात करूं तो बहुत सारे चैनल्स हैं यार जो अपने व्यूअरशिप के नाम पर, पैसा कमाने के नाम पर या पेड प्रमोशन के नाम पर कुछ भी वीडियो बनाए जा रहे हैं। I am just giving you यहाँ पे थ्री टू फोर पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, पूरी Dropper strategy उसी में आपकी रैप अप हो जाएगी। सबसे पहली चीज, डे वन से ही आपको अपना रिवीजन करना है और जो प्रीवियस चैप्टर्स हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से रिवाइज करना है। कोई भी चैप्टर इस तरीके से नहीं छोड़ना है कि इसको हम एंड में कर लेंगे, क्योंकि वो आपने ऑलरेडी किया है अपने इलेवन ट्वेल्थ के अंदर एंड तभी आपको ड्रॉप लेने की जरूरत पड़ रही है, तो वो मिस्टेक हमको वापस रिपीट नहीं करनी है। This is going to the number one point. Number two point, हमको सारे चैप्टर की डीपीपी सॉल्व करनी है, सारे चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, चाहे वो मेंस के हो चाहे वो एडवांस के हो, कोई भी क्वेश्चन हमको मिस नहीं होना चाहिए। जिस भी क्वेश्चन के अंदर डाउट आता है, now this is going to the point number three, जिस भी क्वेश्चन के अंदर हमको डाउट आता है उसको विद इन टू डेज हमको रिजॉल्व करना है। ये अपने लिए एक डेडलाइन सेट कर दो कि दो दिन तक हम आ, फिर भी उसको टाइम दे सकते हैं, एक परमिसेबल लिमिट सेट कर दो कि दो दिन के अंदर अंदर हमारा डाउट सॉल्व होना चाहिए, उससे ज्यादा हम उस डाउट को डिले नहीं कर रहे होंगे, क्योंकि दो दिन के बाद में वो आपके दिमाग से भी निकल जाता है। उस क्वेश्चन के अंदर क्या कंसेप्ट अप्लाई किया, किस तरीके से आपने उस क्वेश्चन को अप्रोच किया, ये सब भी आप भूल जाओगे। So try to solve it within two days, कोई भी डाउट आपका बचना नहीं चाहिए, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ यार कि पेपर वहां से डिजाइन नहीं होता उन क्वेश्चन से जो आपको बन जाते हैं। एग्जामिनर को पता है कि कौन से क्वेश्चन के अंदर स्टूडेंट्स अटक रहे हैं, कहाँ पे सबसे ज्यादा डाउट्स आ रहे हैं लोगों को, और वहीं से आपका पेपर आता है। एंड फिर आप पेपर में जाके बोलते हो यार कि ओ शिट यार ये क्वेश्चन तो मैंने छोड़ दिया था, या फिर ये कंसेप्ट तो मेरे को हार्ड लगता था मैंने छोड़ दिया एंड इसी में से क्वेश्चन आ गया। हाँ तो भाई वो क्वेश्चन हार्ड था, वो कंसेप्ट हार्ड था, इसी वजह से वहां से क्वेश्चन आया है, इसलिए नहीं आया क्योंकि आपने उसको छोड़ दिया है फिर कुछ, है ना।
सो हार्ड कंसेप्ट को या हार्ड टॉपिक्स को नहीं छोड़ना है, जो क्वेश्चंस नहीं हो रहा है उसके पीछे लग जाओ और उसको सॉल्व करो तब तक जब तक आपको उसका पूरा सॉल्यूशन नहीं पता है, जब तक आपको उसका पूरा कॉन्सेप्ट नहीं पता है। सारे डिस्ट्रैक्शन को गुड बाय बोल देना, जितने भी रिलेशनशिप्स हैं, जितने भी शादी पार्टी धमाके होने वाले हैं, उन सबको गुड बाय बोल दो। This one year is going to be a complete game changer year for you. तो अपने आप को अच्छे से जोक दो इसके अंदर, अपना बेस्ट दे दो, बिकॉज यार फिर आपको लाइफ में रिग्रेट रह जाएगा बहुत बड़ा कि हमने ड्रॉप भी लिया और उसके अंदर अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट नहीं मारा। और इतना एफर्ट मारने के बाद में आपको अगर किसी एबीसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट के अंदर पढ़ना पड़े जहाँ एवरेज पैकेज ही दो तीन लाख का है, so it will hurt you a lot. So please अपने आप के साथ में थोड़ा सीरियस रहिए, थोड़ा अकाउंटेबल रहिए, अपने आप को झूठ मत बोलिए। एंड जितने भी रिलेशनशिप्स हैं, जितने भी डिस्ट्रैक्शंस हैं, जितने भी शादी पार्टियां हैं, सबको good bye tata bye bye बोल दो। So these were the few points जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए। कोई भी मैं इस वीडियो को बड़ा नहीं करने वाला हूँ। Your time is precious, my time is precious, and so let's wrap it up. इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म। All the very best to you all. Channel पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो कर दो लाइक शेयर कर दो दोस्तों के बीच में। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए see you, have a good day, bye bye दोस्तों।